दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं इंक टैंक printers के बारे में। HP, Canon, Epson, इन printers के बारे में हम लोग बात करेंगे। वो मॉडल्स की बात करेंगे जिस मॉडल का सेल्स रेट बहुत अच्छा रहा है, सक्सेस रेट बहुत अच्छा रहा है, अब तक बहुत ज्यादा बिके हैं, मार्केट में हर तरफ देखने को मिल जाएंगे। इसी वजह से उसका सक्सेस रेट भी कंफर्म होता है कि ये printer लेने लायक है। वो एक अलग बात है कि किसी के पास वही printer जल्दी खराब हुआ, किसी के पास वही printer ज्यादा समय तक चला। कुल मिला जुला करके जिस मॉडल का सक्सेस रेट अच्छा रहा उस मॉडल के बारे में हम लोग बात करेंगे। वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, समझने के लिए वीडियो साथ अंत तक बने रहें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दिया करें, हमारा हौसला बढ़ता है। आइए दोस्तों, आगे हम लोग बात करते हैं कि वो मॉडल कौन कौन से हो सकते हैं। सबसे पहले सबसे कम प्राइस की बात करें तो वो बनाता है HP के models. Ink tank printer HP के सबसे ज्यादा बिकने वाले मॉडल्स HP ink tank 315 316 model, ये बहुत ज्यादा बिका है। और सबसे बड़ी बात यह है कि मिला जुला करके अगर आपका काम नॉर्मल सा है, थोड़ा मोड़ा प्रिंट आउट करना है, फोटोकॉपी निकालना है, ऑल इन वन printer है, यहां तक कि थोड़ा ज्यादा भी लेकिन बहुत फास्ट अगर आपको काम नहीं करना है तो ये printer जिस प्राइस रेंज में आ रहा है उस प्राइस रेंज में बहुत अच्छा printer रहा है। अभी हम आपको सजेस्ट करेंगे HP इंक टैंक 316 की, क्योंकि इसका प्राइस इस वक्त बहुत अच्छा है। 10,599 यानी कि 10,600 में ink tank all in one printer आपको मिल रहा है। 315 भी अगर बजट में मिलता है ऑफलाइन मार्केट में तो आप बिल्कुल भी बाय कर सकते हैं। कलर का फर्क होता है, printer के कलर का फर्क होता है। ये ऊपर का टॉप रेड होगा और उसका ब्लैक होगा, 315 का ब्लैक होगा। लेकिन इस वक्त वो साढ़े ग्यारह हजार के आसपास ऑनलाइन है और अगर आप 316 लेते हैं तो 10,600 के अंदर ये मिल जा रहा है। तो मिला जुला करके इस वक्त 316 printer आपके लिए बेहतर हो सकता है। ये 7,500 पेज जो है ब्लैक एंड व्हाइट निकालेगा, ब्लैक निकालेगा और 8,000 कलर निकालेगा, यानी तीनों कलर्स को मिला करके 8,000 पेज निकालेगा। आप समझ सकते हैं एक अच्छा खासा काम करने के लिए printer हो सकता है। इसके अंदर प्रिंट, स्कैन, कॉपी सब कुछ अवेलेबल है और रिफिलिंग बहुत ही अच्छी फैसिलिटीज, चूंकि इंक टैंक है तो ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। छोटा ऑफिस है, होम वगैरह के लिए अगर आप लेना चाहते हैं तो एक बहुत अच्छा HP का printer हो सकता है। इसका रिजल्ट बहुत अच्छा रहा और बहुत बिका है। इसके बाद नेक्स्ट की बात करें तो HP का स्मार्ट printer जो कि 520 मॉडल आया, बहुत बिका मार्केट के अंदर। ये जो है 12000 ब्लैक प्रिंट करता है और 6000 कलर प्रिंट करता है। इसके अंदर एक एक्स्ट्रा ब्लैक बॉटल आपको मिलती है, बाकी जो मिलती है वो मिलती ही है, लेकिन ब्लैक जो है एक एक्स्ट्रा आपको मिलती है। ये इसके अंदर आप नया लेते हैं तो खास करके एक बेनिफिट्स आपको मिल जाता है। थोड़े ज्यादा जिनको प्रिंट करना है पिछले वाले मॉडल से थोड़ा और ज्यादा प्रिंट करेगा और थोड़ा सा स्मार्ट है। इसके बहुत सारे रिव्यू चैनल पे पड़े हुए हैं, आप चाहें तो जाकर के देख सकते हैं। ओवरऑल सारे काम करता है और एक बहुत अच्छा printer ये भी है, बहुत बिका है। इसका भी सक्सेस रेट बहुत अच्छा रहा है। बारह हजार नौ सौ निन्यानवे यानी कि तेरह हजार रुपए के अंदर ये भी फिलहाल है।
जो कि अभी भी आप बाय कर सकते हैं, 2024 में भी बाय कर सकते हैं, क्योंकि जो भी printers की मैं बात कर रहा हूं ये बहुत ज्यादा मार्केट में बिके हैं और बहुत ही अच्छे रहे भी हैं, क्योंकि इसका सेल के हिसाब से सक्सेस रेट बहुत अच्छा रहा है। उसके बाद नेक्स्ट की हम बात करते हैं Epson के अंदर बहुत ही जाना पहचाना नाम, printer के अंदर, इंक टैंक printer के अंदर तहलका मचाने वाला नाम Epson. और इस वक्त जो है 3210 और 3211 बहुत मार्केट में बिका हुआ है। जिस तरफ मार्केट में निकलेंगे ये बहुत अधिक मात्रा में आपको मार्केट में दिखता हुआ मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो इसका वेट करते हैं, 3210 3211 दोनों में से कोई भी मिल जाए आप बिल्कुल बाय कर सकते हैं। और प्राइसेस इन दोनों के लगभग लगभग इस वक्त बराबर चल रहे हैं, 12,500 रुपए के आसपास में ये मिलेगा। और मिला जुला करके बहुत अच्छा printer ये रहा है, जब से ये बिक रहा है इसकी क्वालिटी, इसका स्पीड बहुत अच्छा मिलता है। मिला जुला करके काफी लोग इसको यूज करते हैं, फोटो प्रिंटिंग के लिए भी काफी यूज करते हैं और नॉर्मल प्रिंट के लिए भी लोग यूज करते हैं, फोटो कॉपी के लिए भी यूज करते हैं। थोड़ा सा Epson के अंदर शिकायत रहती है कि दो सौ छप्पन जीएसएम पेपर में ये थोड़ा सा आनाकानी करता है, वहीं पर HP आराम से ले लेता है। तो मिला जुला करके अगर देखा गया है, वैसे ऐसा नहीं कि सब में ये प्रॉब्लम आती है, लेकिन मैक्सिमम लोगों की शिकायत रहती है। नॉर्मल ए फोर साइज का पेज अगर प्रिंट आउट ज्यादा करना है तो Epson आपके लिए बहुत बेहतर है। लेकिन अगर स्पेशली अगर आप लेना चाहते हैं फोटो के लिए, ऑल इन वन रहे लेकिन फोटो ज्यादा अगर आपका काम है तो आपके लिए बेहतर होगा Canon या फिर जो है HP, क्योंकि उसके अंदर जो मोटे पेपर होते हैं एक बार भी शिकायत नहीं करते, यानी कि उसको एक्सेप्ट करने में जरा भी प्रॉब्लम नहीं करते। वहीं पर Epson में थोड़ी दिक्कत आ जाती है थोड़े से मोटे पेपर के साथ में, लेकिन फिर भी नॉर्मल प्रिंटिंग के लिए कमाल के इसके परफॉर्मेंस रहे हैं। बत्तीस दस बत्तीस ग्यारह बहुत अच्छे इस प्राइस के अंदर, यानी कि करीब करीब अगर हम बात करें दोनों ही आपको साढ़े बारह हजार के अंदर अंदर मिल जाते हैं। तीन सौ रुपए का प्राइस इसका अंतर चल रहा है, लिंक मैंने दे रखा है, वहां से आप इसको उठा सकते हैं, बहुत अच्छा प्राइस आपको मिल रहा है। उसके बाद नेक्स्ट की बात करें तो Epson वाईफाई में अगर आपको चाहिए तो बत्तीस बावन बहुत बिका है और ये बिल्कुल भी सक्सेस printer रहा है। पंद्रह हजार पांच सौ रुपए के अंदर ये आपको मिल रहा है और ये वाईफाई के साथ में आप मोबाइल से भी प्रिंट आउट दे सकते हैं, वाईफाई से कनेक्ट करके लैपटॉप से कहीं से भी दे सकते हैं। कमाल का printer है और ये भी बहुत बिका है, लोग बहुत ज्यादा पसंद किए हैं इसको। तो अगर आपको वाईफाई वाला printer लेना है तो इसको बाय कर सकते हैं। बाकी सारे printers जो हैं वो सभी पेज को लेते हैं, A four, A five, A six, B five, C six, D L, सारे के सारे पेज को ये सारे के सारे printer ले लेते हैं। इसीलिए अलग अलग इसमें संकोचने की जरूरत नहीं है आपको, बिल्कुल ऑल इन वन है ये सारे के सारे। प्रिंट स्कैन कॉपी सब में है। इसका रेजुलेशन संतावन साठ इंटू चौदह सौ, एक अच्छा क्वालिटी जो है ये आपको प्रिंट आउट करके देगा। तो अगर वाईफाई के साथ में चाहिए तो बत्तीस बावन बेहिचक होकर के 2024 में भी ले लीजिए। नए नए मॉडल्स भी आ गए हैं, हम उन पर भी बात करेंगे, लेकिन ये सारे मॉडल बहुत अच्छे बिके हैं। हमारा टॉपिक ही आज का वही है जो सबसे ज्यादा बिका हुआ है मार्केट में, जो सबसे ज्यादा पसंद किया गया है, वो printers की हम आज के इस वीडियो के अंदर बात कर रहे हैं। उन्हीं में से एक ये भी है, वाईफाई वाला बत्तीस बावन, बहुत अच्छा printer है। उसके बाद अगले की अगर हम बात करते हैं तो आ जाते हैं Canon के अंदर लोगों का बहुत पसंदीदा मॉडल Canon का पिज्मा मेगा टैंक जी बीस बारह बहुत पसंदीदा मॉडल है। थोड़ा सा ओल्ड मॉडल जरूर लगता है, लेकिन ये इतना सक्सेस लोग मानते हैं कि आज भी लोग इसको ढूंढ ढूंढ करके खरीदते हैं। इसके साथ में दो एडिशनल ब्लैक इंक आपके साथ आपके लिए मिल जाता है। और एक बार में अगर आप इसकी पेज की बात करें तो 6000 जो है ब्लैक निकालता है और तीनों कलर मिलकर के 7000 जो है प्रिंट इसका कलर निकालता है, क्योंकि तीनों कलर मिक्स होते हैं। इसकी ब्लैक टैंक थोड़ी बड़ी होती है तो अकेले ही 6000 प्रिंट आउट करके देती है। मिला जुला करके फोटोकॉपी जिनका ज्यादा उनके लिए बहुत अच्छा printer है। खास करके फोटो, लोग फोटो के लिए इसको यूज करते हैं मार्केट में, लोकल मार्केट में जिनको पासपोर्ट साइज फोटो का जो लोग काम करते हैं, बहुत ही ज्यादा लोगों के पास ये देखा जाएगा, क्योंकि लोग इसके क्वालिटी को बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं। पेज भी लेने में कोई भी दिक्कत नहीं करता। प्राइसेस भी बहुत अच्छा है, ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे का प्राइस है, मिला जुला करके बहुत अच्छा प्राइस है। आप इसको बिल्कुल भी बाय कर सकते हैं, अभी भी बाय कर सकते हैं, क्योंकि लोग आज भी इसको ढूंढते हैं और ये उस अपने समय का बहुत अच्छा printer है और बहुत अच्छा मॉडल है, सक्सेस मॉडल है। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो वो है Canon का ही वाईफाई। अगर Canon के अंदर वाईफाई में चाहिए तो वो जी थ्री थाउजेंड ले सकते हैं। ये सीरीज बहुत अच्छा चला है, वाईफाई के अंदर बहुत बिका है, क्योंकि बहुत ही बेहतर प्राइस में मिलता है। और ये इसके अंदर भी दो एडिशनल ब्लैक कलर बॉटल आपको मिल जाता है, बाकी सारे कलर्स मिलते हैं, दिखने में उसी के जैसा है, बस इसको वाईफाई से आप कनेक्ट कर पाएंगे। प्राइस बहुत अच्छा है, चौदह हजार चार सौ रुपए के अंदर मिल जा रहा है। तो वाईफाई वाला printer चौदह हजार के आसपास में बिकने वाला Canon का एक ऐसा printer है जो क्वालिटी के साथ साथ आपको फीचर भी देता है। फालतू के फीचर नहीं मिलेंगे, लेकिन जो भी फीचर है वो लाजवाब है, जरूरत के सारे काम करेगा, all in one printer. तो ये जितने भी सारे printer की अभी तक हमने बात किया, ये वो printer हैं जो पिछले सालों में बहुत बिके हैं और उनका सक्सेस रेट बहुत अच्छा रहा है। तो अभी भी आपके लिए बहुत अच्छे हैं, चाहे तो अभी भी आप इन्हें बाय कर सकते हैं। तो ये सारे printer हैं, उनमें से जो आपके बजट में बैठता है, जो ब्रांड सही है आपके हिसाब से, आपके यहां सर्विस जिसकी अच्छी है, उसको आप बाय कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।